फेयर and स्क्वायर में आपका स्वागत है। हमारे आज के मेहमान हैं हिमाचल प्रदेश यूथ कांग्रेस के नए अध्यक्ष और हिमाचल सीएम virbhadra singh के बेटे Vikramaditya Singh. विक्रमादित्य, आप बड़ी यंग एज में आपने पॉलिटिक्स में छलांग लगा दी, अभी तो खेलने कूदने के दिन थे, ये इतनी जल्दी पॉलिटिक्स में?
ये एक्चुअली अभी जो मैंने यूथ कांग्रेस का इलेक्शन लड़ा है, this was basically to strengthen the organisation. मेरा कोई एक्टिव पॉलिटिक्स, पॉलिटिक्स में आने का कोई इरादा, मजबूत इरादा नहीं था, but it was just because जो हमारा संगठन है युवा कांग्रेस का, इसको कांग्रेस पार्टी के साथ जोड़ा जा सके और उसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को यूथ कांग्रेस के माध्यम से कांग्रेस पार्टी के साथ जोड़ा जा सके। This was my intention and इसीलिए मैं, मैंने इस ऑर्गेनाइजेशन में आने का निर्णय लिया है।
कंग्रेचुलेशंस, आप यूथ कांग्रेस हिमाचल के President अभी इलेक्ट हुए हैं।
Thank you, thank you very much.
एक आप 2011 में भी आपकी एक इलेक्शन हुई थी, तो उसके बाद वो नल and वॉइड करार दी गई थी आपकी ऑर्गेनाइजेशन फेम के द्वारा, तो क्या हुआ था उस टाइम?
बेसिकली उस टाइम, उस टाइम भी मैंने इन्हीं इरादों के साथ चुनाव लड़ा था, बट उस समय जो एक फेम है, जो ऑर्गेनाइजेशन है, एक एनजीओ है, जो राहुल जी ने जिसे अपॉइंट किया है, जो इलेक्शंस को देखती है, इलेक्शंस के मैल प्रैक्टिस को देखती है, उन्होंने एक निर्णय लिया था इन प्रिंसिपल कि there was some problems in the election, जिसकी वजह से ये हुआ और उसकी वजह से उन्होंने उस इलेक्शंस को नल and वॉइड किया। So I accepted that mandate, I accepted the decision of the organisation. और उसके बाद भी अगले दो साल तक मैंने इंडिविजुअल तौर पर, व्यक्तिगत तौर पर मैंने संगठन को मजबूत करने का हर संभव प्रयास किया।
इस इलेक्शन के बाद एक कहा जाता है कि आपके फादर का इन्फ्लुएंस बहुत हुआ है, दैट इज़ वाई ये आप इतने मार्जिन से जीते हैं।
I won with the same margin last time also. जब मैंने पिछली बारी भी चुनाव लड़ा था उस समय भी मेरा इतना ही बड़ा मार्जिन था। and, uh, इसके लिए uh, मैंने निश्चित तौर पर, व्यक्तिगत तौर पर, uh, जब इलेक्शन की कैंपेनिंग हो रही थी, I toured the entire entire state, हर जगह जाकर मैंने युवाओं से, प्रदेश के जो डेलीगेट्स बने हैं यूथ कांग्रेस के, उनसे सीधे तौर पर एक संपर्क किया और उन्हें मैंने आश्वासित किया कि उनकी जो समस्याएँ हैं, जो उनकी प्रॉब्लम्स है, उनकी क्षेत्र की समस्या है, उस उनकी व्यक्तिगत समस्या है, उसे हम यूथ कांग्रेस के माध्यम से आगे ले जाना चाहते हैं, यूथ कांग्रेस के माध्यम से उन्हें सुलझाना चाहते हैं। और मैं समझता हूँ कि आपने देखा होगा कि समय-समय पर जब मैं हिमाचल प्रदेश के विभिन्न क्षेत्रों में गया और ख़ास करके जो दूर दराज के क्षेत्र है, लाहौल स्पीति का क्षेत्र है, भरमौर का क्षेत्र है, सिरमौर का क्षेत्र है, जहाँ पर जो है हमारी जो संगठन है आज निश्चित तौर से इस लोकतांत्रिक प्रणाली की वजह से मजबूत हुई है, वहाँ पर भारी समर्थन मुझे युवाओं का मिला, युवाओं ने बहुत प्यार दिया।
सो आपके फादर का इन्फ्लुएंस नहीं यूज़ हुआ?
नहीं, मैं ये मैं समझता हूँ मैंने अपने व्यक्तिगत तौर पर ये काम किया है और उसी पे युवाओं ने मेरा समर्थन किया है।
एक आ, मैंने कई जगह ये बात पढ़ी कि आप पे राहुल गांधी का बहुत प्रभाव है। आप कहते हैं कि वो मेरे हीरो हैं। तो आपको क्या क्वालिटीज़ राहुल गांधी की अट्रैक्ट करती हैं?
देखिए, जब राहुल गांधी जी ने संगठन में आए, राहुल गांधी जी ने पहली बारी इलेक्शन लड़ा 2004 में, उसके बाद उन्होंने एक्टिव तौर पे यूथ कांग्रेस और एनएसयूआई को का काम करने में उन्होंने सहयोग दिया। उस समय उन्होंने ये चीज़ देखी संगठन में, जब उन्होंने संगठन को समझने की कोशिश करी, ही अंडरस्टूड कि संगठन में आज क्या कमी है। संगठन में अगर हमें संगठन को मजबूत करना है, संगठन को अंदर से मजबूत करना है, so it is very important कि we introduce a democratic setup, एक लोकता एक लोकतांत्रिक प्रणाली उसमें लाई जाए। और वो उन्होंने एक पहल करी। जब उन्होंने ये पहल करी तो कई जो सीनियर नेता है कांग्रेस के, उन्होंने भी उन्हें कहा कि ये प्रैक्टिकल नहीं होगा राहुल जी, इसे इम्प्लीमेंट करना मैं काफ़ी हमें दिक्कतें आएगी। बट फिर भी वो अपने जो उनका एक दृढ़ निश्चय था कि वो चाहते थे कि एक आम से आम युवा युवा नेता को, एक आम से आम युवा कार्यकर्ता को मौका मिले कि वो संगठन के माध्यम से आगे बढ़े, और वो आज हम सोच उनकी पूरी होते हुए देख रहे हैं।
बट आपको बट आपको अगर मैं पूछूँ कि आपको कौन सी तीन क्वालिटीज़ राहुल गांधी की अट्रैक्ट करती हैं, कौन सी तीन क्वालिटीज़ हैं उनमें?
जैसे मैंने कहा कि he he is totally dedicated towards the organisation, he is totally dedicated towards the implement towards the youth. उनको आगे लाने के लिए, उनको एक आवाज़ देने में उनका एक बहुत बड़ा योगदान रहा है। और साथ ही अभी जो ऑर्गेनाइजेशन में अभी वो कांग्रेस पार्टी के वाइस President बने हैं, उन्होंने पीछे जो काफ़ी अहम कदम यहाँ पे उठाए, जो हमारा जो बिल पास होना था उसमें उन्होंने आवाज़ उठाई और उन्होंने कहा कि ऐसा बिल जो है जो टेंटेड लीडर्स को प्रोटेक्ट करता है वो नहीं होना चाहिए। सो that वो जो इश्यूज़ है, जो कॉमन इश्यूज़ आज जब पूरे नेशन में है, उनको वो पार्टी के माध्यम से आगे लाना आगे लाने की कोशिश कर रहे हैं।
सो कोई नेगेटिव्स भी दिखते हैं आप में? कोई चीज़ जो आप डिसएग्री करते हो या सोचते हो कि ये ऐसे?
नहीं, देखिए, हर आदमी में मैं, मैं, मैं सिर्फ उनकी पॉजिटिव चीज़ें देखता हूँ जो उन्होंने ऑर्गेनाइजेशन के लिए करा है, जो वो ऑर्गेनाइजेशन के लिए करना चाहते हैं, उनके अंदर इतनी अच्छी पॉजिटिव सोच है, उसी सोच पे मैं मैं उनका समर्थन करता हूँ और उनके साथ चलने का इरादा मैंने बनाया है।
वैसे पॉलिटिकली आपके हीरो आपके फादर हैं कि राहुल गांधी हैं?
<laughs> नहीं, देखिए, दोनों हैं मैं कहूँगा, क्योंकि राहुल गांधी जी अभी एक युवा शक्ति के रूप में देश में आगे आए हैं, मगर जहाँ तक मेरे पिताजी का सवाल है, he has a political career of spanning spanning over fifty years. पचास साल तक वो राजनीति में रहे, जिसमें वो केंद्रीय मंत्री रहे, छठी बार इस बार हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री बने हैं। सो I am sure इतनी उनमें उनमें जो क्वालिटीज़ है, उनमें जो डेडिकेशन है काम करने की, that is of a great use to me. जो उनकी जो अनुभव है वो मुझे बहुत मदद करता है और उस उनसे उन, उसी अनुभव से मैं बहुत इंस्पायर भी हुआ हूँ।
बट अगर मैं पूछूं उनकी क्या क्वालिटीज़ आपको जो हैं कुछ इंस्पायर करती हैं या आप देखते हैं जो लोगों में उनकी जो इतनी पॉपुलैरिटी है?
ये आई I personally feel कि he is a very good administrator. जब से वो हिमाचल प्रदेश के उन्होंने कमान संभाली है, you see Himachal Pradesh, जब हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ था, जब हिमाचल प्रदेश एक अलग राज्य बना था, तो हिमाचल एक बहुत ही पिछड़ा हुआ इलाका था। It was because of the successive governments of Congress which were in the state, और उसमें से जो जब से बड़ा कार्यकाल रहा है उसमें virbhadra singh जी प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे हैं। So it was I think because of his far sightedness that he laid a lot of emphasis on primary education, health care और सेकेंडरी एजुकेशन। ये सब जो चीज़ें हैं, आज जो रोड नेटवर्क हिमाचल प्रदेश में है, आज जो हंड्रेड परसेंट इलेक्ट्रिफिकेशन पूरे प्रदेश में है, ये सब चीज़ें उन्होंने पहली बारी जब मुख्यमंत्री की शपथ ली थी उस समय से ये चीज़ें इम्प्लीमेंट करनी शुरू करी। आज मुझे बड़ी खुशी के साथ ये बात मैं कह सकता हूँ कि compare to the even the larger states, Himachal एक बहुत छोटा सा राज्य है, मगर उसके बावजूद भी आज हम कई स्फेयर्स में, जैसे कि जैसे कि प्राइमरी एजुकेशन है, हेल्थ केयर है, इनमें हम बड़े राज्यों से भी आगे निकले हैं। तो उसमें निश्चित तौर से कांग्रेस की सरकारों का, कांग्रेस के मुख्यमंत्रियों का एक बहुत बड़ा योगदान रहा है।
वैसे आपका वंशवाद पे क्या व्यू है डायनेस्टिक पॉलिटिक्स में? Because आप अब अगली जनरेशन उभर रही है and uh, ये कहा जाता है कि पॉलिटिक्स में ये एक फैमिली अफेयर बन जाता है।
जी नहीं, मैं मानता हूँ कि मैं virbhadra singh जी का सुपुत्र हूँ, but in my individual capacity I have all the right to contest elections. और ये भी जो मैं अभी मैं यूएस कांग्रेस में आया हूँ, I didn't forcefully come into the organisation में, या मैं पैराशूटी तौर पे इसमें नहीं आया हूँ। मैंने एक इलेक्शन लड़ा है, एक डेमोक्रेटिक प्रोसीजर से, बूथ लेवल से, असेंबली लेवल से ऊपर उठकर मैं आया हूँ। And it is only because the youth of the state have accepted my leadership that is why I am in the organization today. And I see this uh, Youth Congress as a platform to serve, not as a platform to rule.
अगर आपके फादर पॉलिटिक्स में ना होते तो आप पॉलिटिक्स में आते?
जी, मेरे पिताजी राजनीति में है, उसका निश्चित तौर से मेरी जो मानसिकता है, मेरी जो सोच है, उस पर फ़र्क पड़ा है। बट डेफिनेटली अगर वो नहीं भी होते तो it would have been a different scenario, but तब तभी भी शायद मैं आता।
बट एनी प्रोफेशन आपने कभी सोचा है कोई और प्रोफेशन uh, को अडॉप्ट करने का?
I wanted to join the administrative services, Indian Administrative Services, so that is also in my mind. मैं अभी as if now I am doing my masters from Delhi University, उसके बाद master masters in history from Saint Stephen's.
Masters in in history, okay.
So once I am over with this, निश्चित तौर से क्योंकि एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी यूथ कांग्रेस के माध्यम से आई है, मगर इसके अलावा और भी जो मैंने काम करने हैं, जो मैंने निर्णय लिए हैं, उन पे भी मैं काम करने का हर संभव प्रयास करूँगा।
वैसे आप अपने फादर से कई चीज़ों पे डिसएग्री भी करते हैं?
उनका जो एक्सपीरियंस है, उनका जो कार्यशैली है, मैं समझता हूँ मेरे से कई गुना ज़्यादा है। बट स्टिल कभी-कभी अगर मुझे लगता है कि ये ये चीज़ इसको इम्प्लीमेंट हम कुछ नए तरीके से कर सकते हैं, so I can always tell him कि ये ये चीज़ ऐसे नहीं ऐसे होनी है। and
बट आपको कभी लगता है कि हिमाचल में किसी चीज़ की कमी है या you know it should have been different, Himachal Pradesh का फ्यूचर या हिमाचल प्रदेश एक डिफरेंट तरीके से डेवलप होना चाहिए था?
आई थिंक जो भी अभी पिछले हमने कई सालों में अचीव किया है that is extremely very good. और इतने कम समय में एक पहाड़ी राज्य है जहाँ पे इतने हमारे पास जो रिसोर्सेज़ की कमी है, उसके बावजूद भी हमने इतना अचीव किया है, that is I think बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है। मगर इसके अलावा because जो मेरे पिताजी हमेशा ये बात कहते हैं कि जो विकास है वो एक निरंतर uh, प्रक्रिया है जो चलते रहती है। आज अगर हमने कहीं पे कॉलेज खोला है, आज हमने अगर कहीं पे यूनिवर्सिटी खोली है, तो कल वहाँ पे और एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स खोलने की आवश्यकता है। सो एक ये जो विकास का पहिया ये चलते रहता है। So we have to continue on the on the path of progress.
मगर आप एक मॉडर्न थॉट लेकर आते हैं, you know public school education है, स्टीफेंस में पढ़ रहे हैं, कहीं तो कुछ ना कुछ तो डिफरेंसेस होंगे इन टर्म्स ऑफ आइडिया कि हिमाचल कैसा होना चाहिए अगले 20 साल में या 25 साल में।
Ji जी नहीं होता है। I mean if we have certain matters we we discuss it out, हम उनसे आप उनसे बात करते हैं।
आप डिस्कस करते हैं?
अब since I am in the organisation, अगर ऐसा कुछ लगता है कि some new ways for creating employment in the state, some new avenues of uh, tourism, some new avenues of industries need to be brought into into the state.
so Open है टू your,
हम बिल्कुल मैं उनसे I I discuss it with him, वो बिल्कुल मेरी बात सुनते हैं और फिर उसके बाद because he is the best जज, वो अपने कैबिनेट के साथ उसे डिसाइड करते हैं and then it goes for the it goes ahead because I am I can just tell him, I can not.
आपने एक स्टेटमेंट दी थी कि आप अपनी एक अपनी आइडेंटिटी क्रिएट करना चाहते हैं। How do you plan to do that? ये कैसे एक अपनी सेपरेट आइडेंटिटी अपने फादर की शेडो से बाहर आके?
उसका जो पहला स्टेप है वो मैंने आज लिया है यूथ कांग्रेस के माध्यम से। जो मैं आज आया हूँ, मैंने आपको कहा कि जो पूरी इसमें प्रोसेस था उसमें मैंने इंडिपेंडेंटली काम किया, उसमें there was no support of any leader और any senior person in the state. तो इसी इसी के माध्यम से मैंने संगठन में आगे बढ़ने का निर्णय लिया है। अब संगठन जो आगे जिम्मेवारियाँ देगी, कांग्रेस पार्टी जो आगे जिम्मेवारियाँ आने वाले समय में देगी, उसे भी मैं पूरा पूरा प्रयास करूँगा कि उन्हें निभाया जाए। और ख़ास करके जो युवा वर्ग है प्रदेश का, because I am directly concerned with youth Congress, तो मैं सबसे ज़्यादा जो एम्फेसिस है अपना वो यूथ के ऊपर रखता हूँ।
सो, कौन सी एक चीज़ है जो आप करना चाहेंगे जिससे आपकी एक आइडेंटिटी इस्टेब्लिश हो?
सबसे इम्पोर्टेंट आज जो मेरे सामने मैं समझता हूँ इशू है कि मैं चाहता हूँ कि हिमाचल को एक सेल्फ सफिशेंट प्रदेश बनाया जा सके। हिमाचल में जितने भी हमारा, क्योंकि आप देखेंगे हिमाचल एक पहाड़ी राज्य है, हिमाचल की जो टोपोग्राफी है वहाँ पर वो इस चीज़ को अलाउ नहीं करती कि हम वहाँ पे बड़े इंडस्ट्रीज़ ला सकें। सो मैं चाहता हूँ कि जो एग्जिस्टिंग सेटअप हिमाचल में है, जितने भी हाइड्रो प्रोजेक्ट्स, because एक वो बहुत बड़ा लाइवलीहुड प्रदेश के प्रदेश के लो, लोगों के लिए है, और उसके साथ जो small medium and micro industries है, सूक्ष्म मध्यम और लघु उद्योग, जो हमारे इंडस्ट्रीज़ है, उद्योग है, उसके तहत एक बहुत बड़ा स्कोप है कि हम प्रदेश के युवाओं को सेल्फ सफिशेंट बना सकें। ये चाहे फूड प्रोसेसिंग हो, चाहे उनको टेक्निकल एजुकेशन देने की बात हो, उससे मैं चाहता हूँ कि हिमाचल प्रदेश का कोई भी युवा, उसे ये आवश्यकता ना हो कि वो बाहर के राज्यों में, बाहर के देशों में या चाहे एजुकेशन के लिए जाए, चाहे रोज़गार के लिए जाए। He should be self sufficient और उन्हें हिमाचल प्रदेश में ही बसे, हिमाचल प्रदेश को आर्थिक रूप से मजबूत बनाए, हिमाचल प्रदेश की इकोनॉमी को मजबूत बनाए। ये मेरा एक सपना है, एक सोच है और इसमें बहुत काम कांग्रेस की सरकारों ने किया है। पूर्व में केंद्र की सरकार, डॉक्टर मनमोहन सिंह जी की सरकार, श्रीमती सोनिया गांधी जी की सरकार ने बहुत समर्थन पूर्व में किया है और मैं चाहता हूं कि वैसे ही उन्हीं सोच के साथ हम आगे बढ़ सके, ताकि जो भी हमारा एक सोच है, एक जो लक्ष्य है, उसे हम आने वाले समय में पूरा कर सकें।
किस किस्म की एक्सपेक्टेशंस लोग आपसे रखते हैं? आप जाते हैं, लोगों में मिलते हैं। So
जी देखिए, अब अभी सबसे बड़ा जो आ, मैं समझता हूँ कि एक्सपेक्टेशन है, ख़ास करके जो हमारा युवा वर्ग है, आज जो यूथ कांग्रेस से जुड़ा है, आज काफ़ी बेरोज़गारी पूरे देश में है और प्रदेश में भी काफ़ी बेरोज़गारी, हालांकि पिछले जब से कांग्रेस की गवर्नमेंट आई है, we have been working on the unemployment issue.
but six terms your father has been the CM.
No, but I am not there is considerable amount of employment, मगर जो कमी अभी उसकी रही है, उसके लिए अभी मैंने पीछे ही जो हमारे उद्योग मंत्री है उनसे भी मैंने बात करी है और मुख्यमंत्री महोदय से भी I have spoken to him also कि जितने भी हमारा इन्वेस्टमेंट प्रदेश में आ रही है, because चाहे प्राइवेट हाइड्रो पावर प्लांट्स है, चाहे इंडस्ट्रीज़ है, चाहे IT sector है, उसमें we have to ensure, we the government has to ensure, क्योंकि हम सिर्फ यूथ कांग्रेस सिर्फ
So आप कोई पैरेलल सेटअप भी रन कर रहे हैं अपने father?
नहीं, that is that is what I am saying कि हम सिर्फ फैसिलिटेट कर सकते हैं।
क्या
यूथ कांग्रेस के अंदर कोई पावर्स तो है नहीं, we can only facilitate, we can ask the government कि this needs to be done. तो उस चीज़ को फैसिलिटेट करने के लिए हमने गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट किया है कि जितने भी इंडस्ट्रीज़ आ रही है, जितने भी IT sectors आ रहा है, उसमें ऑन प्रायोरिटी, प्राथमिकता पर प्रदेश के युवाओं को उसमें रोज़गार मिलना चाहिए। इस पर हम निरंतर काम कर रहे हैं। और इसके अलावा भी हमने because you know last time जब मैंने इलेक्शन लड़े थे, यूथ कांग्रेस का चुनाव प्रदेश में लड़ा, उस समय हम लोग ऑपोजिशन में थे, विपक्ष में थे। उस समय जो मुद्दे, उस समय चुनाव में जब मैंने चुनावी प्रक्रिया में गया था, दे वर वेरी डिफरेंट। उस समय हम लोग विपक्ष में थे, हमारा सिर्फ जो मुख्य उद्देश्य था वो कांग्रेस पार्टी को वापस सत्ता में लाना था और धूमल साहब की जो, धूमल साहब की सरकार की जो नीतियाँ, जिन नीतियों की वजह से प्रदेश के हितों को बाहर के लोगों को बेचा गया, उसको एक्सपोज करना था।
मगर मैं समझता हूँ कि आज since I am heading the organization and since Congress party is in is in power in the state, आज जो जिम्मेवारियाँ कांग्रेस पार्टी की और यूथ कांग्रेस के कार्यकर्ताओं की है वो आज कई गुना ज़्यादा बढ़ गई है। आज जो एक्सपेक्टेशंस हमारे युवाओं की ऑर्गेनाइजेशन से है, संगठन से है, वो कई गुना ज़्यादा बढ़ गई है। सो उसके लिए आए, उसके लिए हम चाहते हैं कि समय-समय पर हमें प्रदेश सरकार का, समय-समय पे हमें केंद्र सरकार का समर्थन मिलता रहे, ताकि जो भी इश्यूज़ है, जो भी इनकी प्रॉब्लम्स है, उसे हम समय-समय पर सॉल्व कर सकें।
चर्चा शुरू हुई है, थोड़े थोड़े ममर्स हैं कि आप एक पैरेलल सेटअप चलाते हैं, इन द सेंस के पैरेलल पावर है।
नहीं, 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 there is there is nothing of that sort. मैंने कभी भी गवर्नमेंट प्रोसीजर्स में, गवर्नमेंट फंक्शनिंग में इंटरफेयर नहीं किया। uh, अगर कभी एज यूथ कांग्रेस President कभी कोई समस्या है युवाओं की मेरे सामने आती है या कोई प्रॉब्लम आती है, तो निश्चित तौर से लिखित तौर पे हम उसे जो कंसर्न डिपार्टमेंट्स है या कंसर्न मिनिस्टर है और मुख्यमंत्री महोदय को लिखित तौर पे देते हैं। But after that it is the prerogative of the C M and the prerogative of the ministers to implement that. उसमें हमारा कोई, मेरे, मेरा व्यक्तिगत तौर पे मेरा उसमें कोई इंटरफेरेंस नहीं है।
वैसे आप अपने आप को वैसे आप अपने आप को कभी अकेले बैठ के एनालाइज करते होंगे अपनी वीकनेसेस, अपनी स्ट्रेंथ्स, तो शेयर विद अस।
जहाँ तक हमारी स्ट्रेंथ्स की बात है, एज I said कि एज is on my side, अभी I have taken over the organisation and काफ़ी नई सोच और काफ़ी नई आइडियोलॉजी के साथ मैं आगे बढ़ना चाहता हूँ। और uh, जो कमी पेशियाँ पीछे पिछले टाइम ऑर्गेनाइजेशन में रह गई थी उन्हें हम पूरा करना चाहते हैं। कई वीकनेसेस भी होती है because everybody is not perfect. तो अगर कोई मुझे लगता है कि मेरे अंदर कोई कमी है, मैं किसी तरह से जो एक्सपेक्टेशन लोगों की है उसे पूरा नहीं कर पा रहा हूँ, या जिस तरह से उनके साथ मुझे इंटरेक्ट करना चाहिए, जितना समय किसी पर्टिकुलर एरिया के लोगों को देना चाहिए वो नहीं मिल पा रहा, तो उसमें there is great amount of introspection also and I try to rectify rectify myself, अपने को ठीक करने की कोशिश करता हूँ कि आगे आने वाले समय में वो गलतियाँ फिर से ना हों।
एक मिस्टर धूमल के सन अरुण धूमल ने एक एलिगेशन लगाया था आप पे अबाउट सम बैंक अकाउंट, तो but very young to get these charges.
हम्म। नहीं, देखिए, as far as Mister Dhumal's son is concerned, Arun Dhumal is concerned, he is a political non-entity, and I think कि whatever he did and um, he is the best judge to decide what he did. But uh, इस तरह से immaturely going into the media and discussing some details and uh, particularly about myself. और सबसे पहले तो मैं उसमें ये बात करना चाहूँगा कि वो सारी डिटेल्स जो उन्होंने दी है, that has already been given in during the time of nomination of my father and my mother. जब उन
But exactly that is what he has said कि वो नॉमिनेशन में दिया नहीं गया वो डिटेल।
नहीं, उसमें दिया है, उसमें जो उन्होंने जहाँ से वो उठाया है वो वहीं से उठाया है। I have I am a income tax payee. I, I, I regularly file my IT returns और उसमें मैंने अपना जो पैन कार्ड नंबर है that also I have given it in the nomination form. सबसे पहले तो कोई इसमें इरेगुलरिटीज़ है नहीं। अगर कोई इरेगुलरिटीज़ है भी, so he is nobody to ask any question. The concerned authorities, अगर if any point of time they ask any question to me, I am totally open and I can answer all the questions.
The opposition जो धूमल के लड़के अनुराग हैं, अरुण हैं, ये they are saying कि पॉलिटिकल वेंडेटा है जो केसेस आपने उन पे अब डाले हैं।
नहीं, पॉलिटिकल वेंडेटा तो ये उन्हें देखना चाहिए कि पॉलिटिकल वेंडेटा प्रदेश में शुरू किसने किया। हालाँकि जो आज जो, जो नहीं, बिल्कुल नहीं है।
नो, मगर आपका जो है वो वेंडेटा है?
आज जो प्रदेश में हो रहा है हमारा, आप देखेंगे जब पिछले इलेक्शन हिमाचल प्रदेश में हुए, जो मुख्य मुद्दा जिस पे प्रदेश में कांग्रेस, कांग्रेस की पार्टी ने इलेक्शन लड़ा, वो यही था कि हिमाचल प्रदेश के हितों को बाहर के लोगों को बेचा गया। बेशक whether it was privatisation of universities, whether it was the scams and घोटालाज in H P C A, Himachal Pradesh की जो इनकी एसोसिएशन है उसमें किए गए, जिस तरह से इसमें बाहर के प्लेयर्स को हिमाचल प्रदेश में खिलाया गया और जिस तरह से जो हमें ये चीज़ों के बारे में उस टाइम डिटेल्स में पता नहीं था, मगर जब जैसे जैसे इनके बारे में पता चला कि साइमल्टेनियसली इस एसोसिएशन और कंपनी अनुराग ठाकुर जी के अंडर रन कर रही थी and all the benefits that were being that were being deprived from the government, जो भी जो भी बेनिफिट्स लिए जा रहे थे वो सारे एज अ एसोसिएशन लिए जा रहे थे और एंड में very conveniently he got it transfer into a company. Why? Because वो चाहते थे कि अपना एक फैमिली रूल इसमें इसमें बरकरार किया जा सके, जो एक मैं समझता हूँ कि आ, किसी भी गवर्नमेंट को या किसी भी राइटफुली इलेक्टेड गवर्नमेंट को ये अधिकार है कि वो एक ऐसी एसोसिएशन को टू बुक ला सके।
जो फैमिली पॉलिटिकल राइवलरीज थी between the Dhumal family and the Virbhadra Singh family, वो एक नेक्स्ट जनरेशन में शिफ्ट होती दिख रही हैं बिटवीन आप आ गए हैं, पर are you going to carry this forward के there is going to be some end to this?
नहीं, ऐसा नहीं, नहीं, ऐसा नहीं है। नहीं, I, नहीं, I always maintain this कि there is no political vendetta, there is no political rivalry as far as uh, uh, two individuals are concerned. There can be differences of ideology, there can be differences of how things were implemented during Congress's tenure and during BJP's tenure. आप अगर आज धूमल साहब के बेटे अरुण धूमल जी अगर पॉलिटिकल वेंडेटा की बात कर रहे हैं, he should remember कि जब पिछ पहली बारी धूमल साहब प्रदेश के मुख्यमंत्री बने 1998 में, तो जो फॉल्स सागर कथा केस उठाया गया था मेरे पिताजी के खिलाफ, वो उनकी ही then थी। उसमें उन्हें क्लीन चिट मिला। अगली बारी जब 2007 में मुख्यमंत्री बने तो उस समय फिर से एक पॉलिटिकल वेंडेटा पे जो सीडी केस, बहुचर्चित सीडी केस चलाया गया and uh, उस पर भी uh, हमारे इलेक्शन से स्वेरिंग इन सेरेमनी से एक दिन पहले क्लीन चिट हमें uh, सेशन कोर्ट से मिली है। तो ये इस चीज़ को दर्शाता है कि जो पॉलिटिकल वेंडेटा किया गया था ये इनके समय में किया गया था।
बट ये आपकी अगली जनरेशन इसको फॉरवर्ड लेकर जाएगी कि आप इसको कहीं ख़त्म करना चाहेंगे?
नहीं आई नहीं I have always maintained this I have always maintained कि मैं कभी इस चीज़ में नहीं फंसता। मैंने कभी publicly I have never spoken anything against either Mister Dhumal और his sons. वही है जो मीडिया में आके जिन्होंने मेरे मेरे खिलाफ जो बयानबाजी करी है, बट स्टिल अभी तक ऑन रिकॉर्ड आज तक मैंने उनके खिलाफ कुछ नहीं बोला है। वो तो आपने क्योंकि सिर्फ मेरे से सवाल जवाब किया है इसलिए I answer to that, but otherwise on any platform I have never mentioned either Anurag ji's name और Arun Dhumal ji's name anywhere.
क्योंकि ये भी कहा जाता है कि जो एच पी सी ए के केसेस हो रहे हैं, ये एक आप स्पोर्ट्समैन भी रहे हैं, तो ये दिस is to of आपको क्रिकेट में इन्वॉल्व करने की एक आ, ये
नहीं, बिल्कुल नहीं है। देखिए इसमें सीएम साहब ने, virbhadra singh जी ने निश्चित तौर पे ये बात कही है। जिस दिन ये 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 चीज़ हिमाचल प्रदेश में शुरू हुई थी, he said कि इसमें पॉलिटिकल पार्टी की, कांग्रेस पार्टी की या उनके फैमिली की कोई इंटरफेरेंस नहीं होगी। He wants कि इसमें जो स्पोर्ट्स पर्सनस है, people who have contributed toward towards the organisation, जो जिन्होंने स्टेट को और नेशन को रिप्रेजेंट किया है, ऐसे जिनको अनुभव है ऑर्गेनाइजेशन को चलाने का, ऐसे लोगों को इसमें आगे आने का मौका दिया जाए।
आपका कंपैरिजन अनुराग से काफ़ी होता है, दो I think आपकी एज में बहुत फ़र्क है, तो आप इसको फेयर कंपैरिजन मानते हैं?
मैं अपने को किसी से कंपेयर नहीं करता। He is a leader in his own right, member of parliament है, I think BJP के भाजयुमा के राष्ट्रीय अध्यक्ष है और he is also मेरे से उम्र में काफ़ी बड़े हैं। मेरे ख्याल से मैं तो अभी सिर्फ I am twenty four years of age, I am not even eligible to fight election.
आप तो भी eligible भी नहीं है election,
पर मैं उनको मैं इस इस नज़रिए से उन्हें कभी मैंने नहीं देखा, अपने प्रतिद्वंदी के नज़रिए से मैंने उन्हें कभी नहीं देखा। हालांकि जैसा मैंने कहा कि हमारी सोच में और हमारी जो आइडियोलॉजी है उसमें फ़र्क हो सकता है, मगर जहाँ तक जो वो अगर कोई अच्छा काम प्रदेश के लिए कर रहे हैं, अगर कोई उन्होंने कई अच्छे काम किए भी होंगे, उसमें निश्चित तौर से उनका मुझे भी एज एन इंडिविजुअल मैं उनका सपोर्ट करता रहूँगा।
बट जो कंपैरिजन है ये फेयर है कि अनफेयर है?
That is for the people to decide. जो लोग हैं मैं समझता हूँ they are the best जज, they can decide कि कौन कितना काम कर रहा है और कौन किस लेवल पर है, वो लोग उस चीज़ को डिसाइड कर सकते हैं।
बट आप हमीरपुर में कुछ ज़्यादा जोर लगाना शुरू किया है अब आपने।
मैंने निश्चित तौर पे इस बारी हमने कांग्रेस पार्टी ने और यूथ कांग्रेस ने ये फोकस रखा है, not because Anurag ji is the member of parliament from there, इसलिए नहीं, मगर क्योंकि काफ़ी समय से वहाँ पर कांग्रेस पार्टी का जो प्रत्याशी है वो कई कारण की वजह से वहाँ से नहीं जीत पाए हैं, इसलिए हमारा फोकस इस पर ही सबसे ज़्यादा हमीरपुर पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसी में होगा।
आप अपने आप को दस साल बाद कहाँ देखते हैं या पंद्रह साल बाद पॉलिटिक्स के सीन पे?
मैं अपने को एक ऐसी पोजीशन में देखता हूँ जहाँ पे मैं संगठन को मजबूत करने में और सक्सेसफुल हूँ।
आप एक स्पोर्ट्समैन भी थे, आपने I think national shooting में भी मेडल्स जीते हैं, तो आपने अब स्पोर्ट्स छोड़ दिए कि आप?
ji जी। नहीं नहीं, I still continue with it. मैं ट्रैप शूटिंग करता हूँ शॉटगन की, and I have, मैंने पिछले साल उसके नेशनल्स भी खेले हैं, but because of the busy schedule that I have of election इस, इस बारी I have not, I have not been able to play that, but otherwise मैं I am regular with that.
एक आप uh, टिक्का कहते हैं फ्रॉम बुशहर, आप probably you are the Tikka ji from Bushahr,
जी।
तो बुशहर के बारे कुछ बताइए।
रामपुर बुशहर जो हमारा अर्स्टवाइल बुशहर स्टेट था उसका कैपिटल रामपुर था, and बुशहर में जो uh, हमारा uh, रोडू का इलाका है, रामपुर का इलाका है, सांगला का इलाका है, this was the erstwhile state of Bushahr. तो इस एरिया से हमेशा से आ, हमारी फैमिली का एक बहुत पुराना रिश्ता रहा है, and uh, मेरे पिताजी ने हमेशा उस रिश्ते को बरकरार रखा है। Even after the princely states came to an end, after independence, हालांकि अब हमारा एक इलेक्टोरल रिश्ता उनके साथ है, बट हमेशा हमने ये मेंटेन किया है कि उनके साथ सिर्फ एक राजनीतिक रिश्ता ही नहीं, मैं चाहता हूँ, मेरे पिताजी ने तो वो किया है, बट I also want कि मैं एक उनके साथ एक पारिवारिक रिश्ता उन लोगों के साथ जोड़ा जा सके।
आपके मदर भी पॉलिटिक्स में है, मेंबर पार्लियामेंट है, उनका कैसा इन्फ्लुएंस रहा है आप पे?
उनका समय समय पर मुझे समर्थन रहा है। Being a mother, she is always guided me, she is always told me to be on the right path. हमेशा uh, उन्होंने मुझे ये सीख दी है कि आपने आज राजनीति का पाथ चुना है तो काफ़ी समस्याएं आएगी, मगर आपको दृढ़ निष्ठा के साथ आगे बढ़ना है और किसी हर, हर कठिनाइयों का, हर समस्याओं का uh, सामना करते हुए अपने लक्ष्य को पूरा करना है।
आप पब्लिक स्कूल से पढ़े हुए हैं, बिशप कॉटन स्कूल से, उसके बाद आप दिल्ली गए, अपनी ग्रेजुएशन की, अब पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं सेंट स्टीफन से, और हिमाचल में पॉलिटिक्स कर रहे हैं, तो ये how do you balance, ये लाइफ को कैसे बैलेंस करते हैं?
नहीं, obviously it is quite challenging, but since मैंने ये रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है, so I think it is मेरा दायित्व बनता है कि मैं दोनों चीज़ों को uh, समय दूं, और उस चीज़ को अभी तक मैं मैनेज करता भी आया हूं और लगता है कि इसी तरह से भविष्य में भी मैनेज करेंगे, क्योंकि जब तक लोगों का समर्थन साथ है, युवाओं का समर्थन, उनका जोश और उनका जो उनका भरपूर समर्थन मुझे और प्यार मिलता आया है, जब तक वो साथ है तो निश्चित तौर से इन सब चैलेंजेस को मैं पूरा कर कर हम आगे बढ़ेंगे।
And your vision for Himachal?
As I already said कि हिमाचल प्रदेश को एक प्रगतिशील राज्य बनाना चाहते हैं। हिमाचल प्रदेश में जो टूरिज़्म का एवेन्यूज़ है और एम्प्लॉयमेंट के एवेन्यूज़ है उन्हें जनरेट करवाना चाहते हैं, और ज़्यादा से ज़्यादा जैसे मैंने कहा कि रोज़गार प्रदेश में प्रदेश के युवाओं को मिले, प्रदेश के युवाओं को बाहर के क्षेत्रों में ना जाना पड़े, उस पर हमारा मुख्य फोकस रहेगा।
Thank you so much.
Thank you.
खबरों की दुनिया में आइए, हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िए।
हम मिलेंगे Facebook पर, हम दिखेंगे यूट्यूब पर, हमें फॉलो कीजिए Twitter पर। खबरों के साथ बने रहिए रात दिन।